नमस्कार Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। देश के सभी सरकारी बैंकों के अलावा कुछ निजी व विदेशी बैंकों के तकरीबन 10 लाख कर्मचारी आज से दो दिनों की हड़ताल पर जा रहे हैं। हड़ताल से देश की बैंकिंग व्यवस्था पर काफी बुरा असर पड़ने की आशंका है। हड़ताल का आह्वान भारतीय बैंक संघ आईईबीए की वेतन में केवल दो प्रतिशत की वृद्धि के विरोध में किया गया है। दो दिनों की हड़ताल पर जा रहे बैंक कर्मचारियों की इस हड़ताल से बैंक ग्राहकों पर भी असर पड़ेगा। चूँकि हड़ताल महीने के अंतिम दो दिनों 30 व 31 मई को हो रही है, इन दो दिनों में तमाम सरकारी व गैर सरकारी कार्यालयों के कर्मचारियों का वेतन उनके बैंक खातों में ट्रांसफर किया जाता है। हड़ताल के चलते इसमें देरी हो सकती है। वेतन वृद्धि को लेकर 5 मई 2018 को हुई बैठक में आईईबीए ने दो प्रतिशत वृद्धि की पेशकश की। बैठक में यह भी कहा गया था कि अधिकारियों की मांग पर बातचीत केवल स्केल तीन तक के अधिकारियों तक सीमित होगी। यूनाइटेड फोरम और बैंक यूनियन के संयोजक देवीदास तुलजापुरकर ने कहा कि यह एनपीए के एवज में किए गए प्रावधान के कारण है, जिससे बैंकों को नुकसान हुआ और इसके लिए कोई बैंक कर्मचारी जिम्मेदार नहीं है। उन्होंने कहा कि पिछले दो तीन साल से बैंक कर्मचारियों ने जनधन, नोटबंदी, मुद्रा तथा अटल पेंशन योजना समेत सरकार की प्रमुख योजनाओं को लागू करने के लिए दिन रात काम किया। बैंक कर्मचारियों के पिछले वेतन समीक्षा में 15 प्रतिशत की वृद्धि की गई थी। ये वेतन समीक्षा 1 नवंबर 2012 से 31 अक्टूबर 2017 के लिए था। यूएबीयू नौ श्रमिक संगठनों का निकाय है। इसमें All India Bank Officer Confederation AIBOC, All India Bank Employees Association AIBEA तथा National Organisation of Bankers NOBWU शामिल है।
For more information, log on to www.glibs.in.